हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आपने थंबनेल देख ही लिया होगा। जो आपने थंबनेल में देखा वही आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। मतलब कि यदि आपके ऊपर एक झूठा मुकदमा दर्ज हो गया है और उसमें किसी अन्य व्यक्ति का भी हाथ है, ये अन्य व्यक्ति आपकी धर्मपत्नी के परिवार वाले भी हो सकते हैं, उसके भाई बंधु भी हो सकते हैं, उसके दूर के रिश्तेदार भी हो सकते हैं। अधिकतर मामलों में देखो ये देखा जाता है कि पति और पत्नी दोनों बहुत अच्छे से रह रहे होते हैं, लेकिन जो हस्बैंड होता है उसकी कंप्लेंट होती है कि सर हमारे बीच में तो बहुत अच्छा था, प्यार भी था, सब कुछ था, लेकिन जब वाइफ अपने मायके गई तो उसका एटीट्यूड बदल गया। उसके बाद जब वो मेरे पास आई तो उसका बिहेवियर चेंज था और उसके बाद हमारी छोटी छोटी बातों पे नोकझोंक होने लगी। और कई बार तो ऐसा होता है कि मायके जाती है और उसके बाद वापस ही नहीं आती, पहले कुछ ना कुछ बहाना करती रहती है, फिर जो वो बहाना होता है वो तब्दील हो जाता है कि नहीं मुझे तो आना ही नहीं है। इस तरह की प्रॉब्लम्स आपको आती हैं। और कई बार तो आपके पास ऐसी रिकॉर्डिंग्स होती हैं जिसको आप सुन लेते हैं और आपको पता चलता है कि भाई इसके घर में ये पर्टिकुलर व्यक्ति इसको मेरे खिलाफ भड़का रहा था और आपका जो है घर खराब हो जाता है। और कई बार होता है कि लड़की और आप बड़े आसानी से, बड़े अच्छे से, बड़े प्रेम से रह रहे होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से उसको ये सिखा दिया जाता है कि भाई आप इस चीज़ की पर्टिकुलर चीज़ की डिमांड करो। वो लड़की आपसे पर्टिकुलर चीज़ की डिमांड करती है, आप पूरा नहीं कर पाते हो, झगड़े फसाद शुरू हो जाते हैं। यानी कुल मिलाकर के कई सारे रीजन होते हैं और इन कई सारे रीजन में जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है एक बाहर वाला, यानी कि कोई भी हो सकता है, लड़की की सहेली हो सकती है, लड़की का दोस्त हो सकता है, लड़की का भाई बहन हो सकते हैं, रिलेटिव हो सकता है, कोई भी यानी। अब अगर आपको लगता है कि आपके मामले में भी ऐसा कोई तीसरा बंदा इन्वॉल्व है जिसकी वजह से आपका घर खराब हो रहा है, तो सबसे पहले आप उस तीसरे बंदे पे कार्रवाई करवाओ, बाकी सारी चीजें बाद में देखना। अभी दोस्तों पिछले साल मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने बताया था कि वहां पर एक जो पुलिस वाला है वो परेशान कर रहा था, वो लड़की को सपोर्ट करते हुए लड़के पर दबाव बना रहा था अनावश्यक रूप से। उस केस में हमारे द्वारा यही किया गया था कि भाई अगर कोई गलत कर रहा है, वो पुलिस वाला लड़के के घर पे घुसता है, लड़के का सामान वगैरह निकाल लेता है, सारा सामान लेकर के चला जाता है, पुलिस स्टेशन में बुला के उसको हैरेस करता है, यानी पूरे प्रकार से उसके परिवार को बिगाड़ने में उस पुलिस वाले का हाथ था। एक पिता अपनी बच्ची से नहीं मिल पा रहा है केवल एक भारी व्यक्ति की वजह से। तो सबसे पहले उस मामले में हम लोगों ने उस पुलिस वाले पर कार्रवाई की थी और जब पुलिस वाले पर कार्रवाई हुई तो वो ऑटोमेटिकली उस मामले में से हट गया, दूर भागने लगा। और उससे पहले वो हर मामले में उसको सपोर्ट कर रहा था और सारे गलत काम करवा रहा था। तो दोस्तों यही होता है, रियलिटी यही है, यानी कि जो थर्ड पर्सन बीच में आ रहा है, जो आपके साथ गलत कर रहा है, जिसकी वजह से आपका परिवार टूट रहा है, जिसकी वजह से आप अपने बच्चों से बिछड़ रहे हो, उसको मत छोड़ो। अगर वो व्यक्ति आपके घर पे आया है, आपके घर पे आकर के उसने बदतमीजी की है, या आपके पास और कोई एविडेंस इस प्रकार का है जिससे पता चलता है कि भाई वो जो दूसरा बंदा है वो आपका परिवार खराब कर रहा है, आपके पास उसका एविडेंस है। अब ये भी नहीं है कि बिना किसी एविडेंस के आप किसी पर भी उंगली उठा दें और किसी पर भी कार्रवाई करने चल जाएं, ऐसे में तो आप भी फंस सकते हैं। ऐसा नहीं करना है।
यदि आपके पास प्रॉपर एविडेंस है इस बात का कि भाई ये तीसरा आदमी इन्वॉल्व है और इसकी वजह से ये सब हो रहा है, तो फिर ऐसे में उस तीसरे बंदे पर आपने कार्रवाई करवानी है। अब क्या कार्रवाई करवानी है ये इस बात पे डिपेंड करता है कि उसके एक्ट क्या रहे हैं। क्या उसके एक्ट केवल भड़काने तक ही सीमित थे, या उसके एक्ट ऐसे भी थे कि उसने आके मारपिटाई करी, गाली गलौज करी, या आपके साथ बदतमीजी करी, या समाज में जो है आपका नाम खराब किया। बहुत सारी चीज़ें होती हैं और उन बहुत सारी चीज़ों के बेस पे ही सेक्शन डिसाइड होते हैं कि भाई हम उस पर मानहानि का मुकदमा करें, या फिर हम उसके ऊपर एक्सटॉर्शन का मुकदमा करें, या फिर हम उसके ऊपर मारपीट का मुकदमा करें, या फिर हम उसके ऊपर घर में, घर के अंदर घुसने का मुकदमा करें। वो सब डिपेंड करता है, हर एक केस में अलग अलग हो सकता है। तो इन सब चीज़ों को मिला करके एक अच्छा मुकदमा बनाया जा सकता है यदि उस बंदे ने ऐसा कोई कंडक्ट किया है। साथ ही हाँ, मैं ये भी कहना चाहूँगा कि अगर उस बंदे ने ऐसा कोई कंडक्ट नहीं किया और अनावश्यक रूप से आप किसी को छेड़ते हो तो फिर देखो कम कोई भी आज के समय पे नहीं है, आप उसको छेड़ोगे वो भी आपको परेशान करेगा। लेकिन अगर वो वास्तव में परेशान कर रहा है तो फिर थोड़ा डेयरिंग बनना पड़ता है। फिर अगर हम यही सोचते रहेंगे कि मैं उस पर कुछ करूंगा, वो मुझ पर कुछ करेगा, तो फिर क्या होगा, फिर तो बात बनती नहीं है। तो दोस्तों अगर आप ऐसा नहीं करते तो बाहर का व्यक्ति, चाहे वो लड़की के पिताजी हों, चाहे वो लड़की की माताजी हों, चाहे उसके भाई बंधु हो, उनकी वजह से आपका घर बिगड़ जाएगा, आपका घर खराब हो जाएगा, आपके बच्चे पिता के प्यार से महरूम हो जाएंगे। अब दोस्तों बहुत सारे मामलों में आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि सर सबसे ज्यादा तो यह है मेरी पत्नी की माँ इंटरफेयर करती है, और कई लोगों का ऐसा भी होता है कि सर बाकी सब सही है, मेरे पत्नी के जो पिताजी हैं वो मुझे धमकाते हैं कि भाई मैं इसे जानता हूँ, उसे जानता हूँ, ऐसा कर दूंगा, वैसा कर दूंगा, वरना तुम इतना अमाउंट दो। तो दोस्तों इस प्रकार से वैसे तो करना ही नहीं चाहिए। जो भी माँ और बाप इस प्रकार से करते हैं वो अपने ही बच्चे का घर खराब कर रहे होते हैं कहीं ना कहीं। अगर पति और पत्नी के बीच में कुछ डिस्प्यूट भी आ जाता है तो दोनों को बिठा के समझाना चाहिए, नहीं मानते तो एक एक रैपट मुंह पे लगाना चाहिए और बताना चाहिए कि भाई सही क्या है और गलत क्या है, क्योंकि आप लोग बड़े हैं, आप लोग ऐसा कर सकते हैं। लेकिन चाहे आप लड़के के माँ बाप हैं, चाहे आप लड़की के माँ बाप हैं, यदि आप अपने बच्चे का पक्ष लेते हैं, गलती होने पर भी अपने बच्चे का पक्ष लेते हैं, तो कहीं ना कहीं आप उसकी ज़िंदगी खराब कर रहे होते हैं। ये हम सभी को समझना चाहिए। अगर आपका लड़का गलत है तब भी लड़के के मुंह पे एक थप्पड़ मारिए और उसको समझाइए कि भैया तू ये गलत कर रहा है, इसके साथ तुझे ऐसा नहीं करना। और यदि लड़की गलत कर रही है और लड़की के माँ बाप को पता चल जाता है कि वो गलत कर रही है, तो फिर लड़की को भी उनको समझाना चाहिए कि भैया ये गलत है और दोनों लोगों को बिठा करके मामला सेटल करना चाहिए। लेकिन देखने में ये आता है जो जिसके माँ बाप हैं वो अपने बच्चे को सही बता रहा है, चाहे वो गलत कर रहा है तब भी वो उसे सही बता रहा है और वो सही कर रहा है तो, तो फिर तो सही है ही। तो इसका मतलब है कि आप यदि इस प्रकार से अपने बच्चे का पक्ष लेते हैं तो फिर तो ये क्लियर है कि इस रिश्ते में भी उसके साथ यही हो रहा है, इससे अगला जो रिश्ता आप उसका करेंगे उसमें भी यही होगा। तो ये कोई जीवन होगा? जीवन में मुश्किल से 10-20 साल होते हैं जवानी के, जिसमें आदमी घूमता फिरता है, अपनी जीवन को एंजॉय करता है। उसके बाद तो वैसे ही बीमारियां घेर लेती हैं। तो ये जो बीच के टाइम होता है 10, 15, 20 साल होते हैं इंसान के पास, इसको इस तरह से खराब मत कीजिए कोर्ट कचहरी में। माँ बाप, बहन भाई, भाई बंधु होने से आपका फर्ज और ज्यादा बढ़ जाता है। आपका फर्ज है कि आप अपने बच्चों को चाहे लड़के की तरफ से हैं चाहे लड़की की तरफ से समझाएं और सही रास्ते पे लेके आएं यदि वो गलत ट्रैक पे चला गया है।
गलत चीज में किसी को भी सपोर्ट मत करें, गलत चीज में अपने बच्चों को भी बिल्कुल भी सपोर्ट मत करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो भैया इसके रिजल्ट, इसके परिणाम आखिर में बुरे ही होंगे, चाहे आप कुछ भी करें। कई बार हम लोग सोचते हैं कि हमने दूसरे को बेवकूफ बना दिया, हमने बहुत बड़ा काम कर दिया, लेकिन वास्तव में आप दूसरे को बेवकूफ नहीं बना रहे होते, आप खुद को बेवकूफ बना रहे होते हैं। और जिस दिन आपको इस बात की समझ आती है, ये चीजें आपके सामने आती हैं, उस समय तक बहुत देर हो चुकी होती है। इसलिए आप सबसे ये विनती है कि आप लोग देख समझ के ही सारा काम करो और सही का साथ दो हमेशा, चाहे लड़का सही है तो लड़के का साथ दो, लड़की सही है तो लड़की का साथ दो। और यहां पर मैं लड़के को भी कहूंगा कि यदि आपको लगता है कि कोई बंदा इंटरफेयर करके लड़की का माँ, लड़की के बाप, लड़की के पिताजी या कोई और आपके घर, घर परिवार को बर्बाद कर रहे हैं, तो वेट बिल्कुल मत कीजिए, आप, आप उनके ऊपर उचित कानूनी कार्रवाई करें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.